Hello friends, welcome to join Knowledge Bank. Knowledge Bank में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो ये जो है ट्वेंटी नवंबर को जो पेपर हुआ है HSC clerk का, उसको मैं सोल्ड करके दिखाऊंगा, ठीक है। और आपने जो है थर्टीन नवंबर का ही मैंने अपलोड किया था, अगर आपने देखा हो, पिछला पेपर सोल्व कराया हो और ये पेपर देखा हो तो बहुत से कई चार पांच क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो रिपीट हो रहे हैं, वही क्वेश्चन दे के चल रहे हैं, ठीक है। और पेपर का लेवल कोई खास लेवल नहीं है, बिल्कुल सिंपल लेवल का पेपर है, ठीक है। इतना हार्ड पेपर नहीं आ रहा है। अभी मैं इसको सोल्व करके आपको दिखाऊंगा। और जो आपको अगर फ्यूचर में जो पेपर होने वाला है ट्वेंटी सेवन को जो है नवंबर को, और फोर दिसंबर जो है फोर दिसंबर को, और इलेवन जो है उसके बाद जो नेक्स्ट जो होगा इलेवन को या जो है, तो आप आपकी काफ़ी जो है हेल्प मिलेगी। अगर आपने किसी तरह की एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये व्हाट्सअप नंबर है नॉलेज बैंक का, इसके ऊपर जाके आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हो, आपकी पूरी हेल्प करेगी। एंड ये हमारा जो है fb पेज है, जहां पर हम डेली करंट अफेयर्स और स्टडी से रिलेटेड अदर्स जो मटेरियल अपडेट करते रहते हैं। ये पेज भी आपकी काफ़ी जो है हेल्प करेगा जो है गवर्नमेंट जॉब को क्रैक करने के लिए। एंड आप यहाँ पर भी fb के ऊपर भी हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हो, किसी तरह की इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर चौदह से सोलह अप्रैल दो हज़ार सोलह के अंदर जो है प्रथम मैरीटाइम इंडिया जो है शिखर सम्मेलन आयोजन किया गया, ये किया गया था कहाँ? मुंबई के अंदर, ठीक है। और इस सम, इस सम्मेलन का मुख्य जो था क्या था पॉइंट क्या था कि भाई जो इन्वेस्टर जो इन्वेस्टर होते हैं, जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको एक बेटर प्लेटफॉर्म बिजनेस की फॉर्म जो बिजनेस के लिए एक बेटर जो ग्लोबल एक बेटर प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराना। अगला देखिएगा, which of the following is not true about the cropping season in India. India के अंदर जो है अलग जो है अलग अलग फसलें होती हैं, अलग अलग सीजन के अंदर जो है पूरे भारत के अंदर अलग अलग सीजन आते हैं, कहीं पर सर्दी होती है, कहीं पर गर्मी होती है, ठीक है। तो मेन जो होती है खरीफ की फसलें होती हैं और एक रबी की फसलें होती हैं। ये जो नीचे स्टेटमेंट दे रखी है ये आपने बताना है कौन सी बात ट्रू नहीं है। द खरीफ जो है season spread from a June till September, ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट, यानी जो खरीफ जो ऋतु की जो होती हैं फसलें होती हैं वो जून से सितंबर के बीच में होती हैं, बात सही है। रबी की जो है रबी जो है ऋतु अक्टूबर से मार्च तक होती है। उत्तरी भारत में खरीफ ऋतु में गेहूं की पैदावार, खरीफ एक बात याद रखना जो होता है गेहूं, गेहूं जो होता है सर्दियों के अंदर होता है उत्तर भारत के अंदर। तो खरीफ की ऋतु के अंदर कौन सी फसल होती है, ये चलती है जून से सितंबर। तो कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, जिसका आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाए। सी जो है ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। और जायद जो ऋतु के अंदर जो अप्रैल से जून के अंदर जिसके अंदर हम जो है खरबूजे वगैरह तरबूज ये जो बोए जाते हैं, ठीक है, थोड़े से टाइम के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में मधुबनी चित्रकला प्रसिद्ध है? मधुबनी चित्रकला प्रसिद्ध है, ये है बिहार के अंदर, ठीक है, बिहार के अंदर ये काफी जो है फेमस है। इसे मत, जो है मिथिला, मिथिला भी कहते हैं। और मिथिला की जो है पेंटिंग जो होती है, मिथिला पेंटिंग को ही क्या कहते हैं, मधुबनी पेंटिंग कहा जाता है बिहार के अंदर ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, During the freedom struggle Arun Asaf Ali was a major women organiser of underground activity in, इनका जो है, जो था क्या नाम है, जो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जो थी अरुणा जो आसफ अली थी, इसका जो किसके साथ लिंक था, इसका इनका जो लिंक था क्वाइट इंडियन मोमेंटम, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के साथ इनका लिंक था, ठीक है, इसकी जो थी इसके साथ जुड़ी हुई थी, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगर जो होती पंचायत जो होती है, पंचायत जो होती है उसको विघटित कर दिया जाए यानी डिसॉल्व हो जाए, तो election are to be held within कितने दिन के अंदर हेल्ड किए जाएंगे, छह मंथ के बाद, छह महीनों के बाद इनको दोबारा से जो है इलेक्शन होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रीजनिंग का क्वेश्चन आता है, इसके अंदर देखिए पांच है यहाँ पर, ठीक है, इस सीरीज के अंदर आप देखोगे तो पांच है, यहाँ पर भी पांच है, यानी दो नंबर के बाद पांच रिपीट हो रहे हैं, तो सीधी सी बात है इन दो के बाद यहाँ पर क्या आएगा, पांच आएगा। तो कॉमन सी अगली तो हमें देखने की जरूरत नहीं है, पांच इसी के अंदर है, तो इसका कौन सा करेक्ट आंसर आ जाएगा, ए इसका जो है ये राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल रीजनिंग का, इससे आसान क्वेश्चन क्या हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं, देखिएगा सात का क्वेश्चन देखिए चल रहा है, सात के क्वेश्चन के अंदर क्या कह के चल रहा है, वही है, ये मिसिंग जो टर्म है ये आपने बतानी है। तो देखिए C M M E O O and G क्या ये आपने बताना है। तो एक मिनट आप ही इसको जो भी रीजनिंग का कोई भी एबीसीडी या कोई भी क्वेश्चन हो तो एक बार आप अल्फाबेट लिख लीजिए, ट्वेंटी सिक्स अल्फाबेट फटाफट राइट करके, इससे आपको आइडिया लग जाए कौन सी सीरीज कैसे चल रही, कहाँ से क्या चल रही है। तो देखो इसको लिखता हूं मैं, हमारे पास होता है के एल एम और होता है एन ओ, क्या आता है P Q R S T U V W, इस तरह से चलते हैं। तो एम है, एम के बाद ओ आएगा, एम के बाद एक छोड़ के ओ आ गया, फिर पी छोड़ के क्या चल रहा है, क्या क्या छोड़ के फिर क्या चलेगा, एस चलेगा। इसको मैं मैच कराता हूं, टी के बाद क्या आ रहा है, यू आ रहा है। तो सीधी सी बात है इसके अंदर क्या आएगा भाई, क्याऊ, क्याऊ के बाद क्या चल रहा है, एस, तो एस वाली सीरीज चलेगी। एस वाले दो ऑप्शन रह गए, या तो जी एस एस आना चाहिए या फिर क्या आना चाहिए, I S S आना चाहिए। तो इसमें से अब देखते हैं करेक्ट कौन सा है। अब ऊपर वाली सीरीज को चला लो इसी तरह से, क्या चलाओगे, ए बी सी डी। देखो सी के बाद क्या है, बीच में क्या गायब हो गया, डी गायब हो गया, ई एफ, एफ के बाद जी, जी एच आई, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आप बता सकते हैं। विच, अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, which word does not belong with others. इनमें से बताना है कि नीचे वाला जो है वर्ड जो है इनमें से जो है बिलोंग नहीं करता, यानी कोई ना कोई तीन वर्ड एक तरह से आपको सेम मिलेंगे और एक अलग मिलेगा। तो ब्रांच, लीफ, रूट, ये तीनों तीनों किसके पार्ट होते हैं, पौधे के पार्ट होते हैं। तो डर्ट यानी धूल, ये अलग हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, स्पंज, स्पंज जो होता है उसके अंदर क्या होते हैं, पोर्स होते हैं, यानी छिद्र होते हैं, स्पंज के अंदर छोटे छोटे छिद्र होते हैं। इसी तरह से रबड़ इज, मैसी होता है, सॉलिड होता है, इलास्टिक होता है, इनफ्लेक्सिबल, जबकि फ्लेक्सिबल तो वो होता है जो मुड़ जाए, तो रबड़ इनफ्लेक्सिबल तो होता ही नहीं, इसके साथ तो लिंक नहीं होगा, ठीक है। मांस तो हर चीज के अंदर होता है, रबड़ एक सॉलिड भी नहीं होता है, नरम होता है, तो इसके अंदर रबड़ के अंदर एक इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा इलास्टिक, ठीक है। इलास्टिक वो प्रॉपर्टी होती है जो अपनी शेप, ओरिजिनल शेप गेन कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कह के चल रहा है। Five children are sitting in a row, एक सीटिंग के अंदर कितने बच्चे बैठे हुए हैं, पाँच जो हैं बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है। S is sitting next to P, अगर ये क्या है यहाँ पर है एस, इसके अगला कौन है, इसके अगला जो है क्या कह रहा है कि एक मिनट दोबारा देखिए, S is, S is sitting next to P, यानी पी से आगे बैठा हुआ है। एंड अगर एक मिनट इसको गलत करें भाई, क्या है ये मान लेता हूं मैं, क्या मान लेता हूं, ये पी मान लेता हूं, ठीक है। पी से जो है नेक्स्ट कौन है, एस है, ओके, ये एस हो जाएगा। But not T, but not T and K is sitting next to R, और जो है next to R, K is sitting to next to R, R से अगला है, अगर ये मान के चलो आर है तो के क्या है, इससे अगला है, ठीक है। और टी कहाँ है, बट not T, T की टी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि अगर स्टेटमेंट को आप पढ़ोगे five children are sitting in a row, S is sitting जो था नेक्स्ट टू पी, जो है पी से अगला है, but not to T, T से अगला नहीं तो टी से पीछे हो गया। तो अब क्या कह के चल रहे हैं आगे, इसके अंदर आगे पढ़ते हैं हम, T is not sitting next to K, T जो है इससे के से आगे नहीं है, के की जो टी के आगे कौन है, आर है। Who is sitting in the adjacent to S, S के एडजेसेंट में कौन बैठा हुआ है, ये आपने बता के चलना है। तो एस के एडजेसेंट में एक तो पी बैठा हुआ है और एक कौन सा बैठा हुआ है, टी बैठा हुआ है। तो ये इसका क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। Who is sitting adjacent to S, S से एडजेसेंट मैंने होता है लगातार निकटवर्ती कौन है, एस के निकटवर्ती एक तो पी है और एक क्या है टी। इस तरह से आप बता सकते हैं, रीजनिंग क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए, if selling price is double, अगर सेलिंग प्राइस को क्या कर दिया जाए, यानी सेलिंग प्राइस को क्या कर दिया जाए, डबल कर दिया जाए, प्रॉफिट कितना हो जाता है, प्रॉफिट हो जाता है ट्रिपल। अब इसको इस तरह कोई भी क्वेश्चन आ जाए उसके अंदर एक बार वैल्यू मान लो। अगर मानिए चलो कॉस्ट प्राइस कितना था, कॉस्ट प्राइस था सौ रुपये मान लेता हूँ, कॉस्ट प्राइस सौ रुपये था, सेलिंग प्राइस कितना था, सेलिंग प्राइस मान लेता हूँ कितना था, दो सौ मान लिया, ठीक है। और प्रॉफिट कितना हो रहा था, तो कितना हो गया, सौ का प्रॉफिट हो जाएगा। अब अगली स्टेटमेंट के अंदर देखता हूँ, सेलिंग प्राइस जो है, सॉरी कॉस्ट प्राइस तो वही रखना है, सेलिंग प्राइस को क्या कर देना, डबल, यानी कितना कर दूंगा, दो सौ डबल कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, ठीक है। कॉस्ट प्रॉफिट जो है, प्रॉफिट कितना हो जाता है, ट्रिपल हो जाता है, यानी कितना हो जाएगा, इसका तीन गुणा करूंगा सौ का तो कितना हो जाएगा, तीन सौ।
अब सीधी सी बात है, कितना प्रॉफिट हुआ है? 300 का प्रॉफिट हुआ है, कितने के ऊपर हुआ है? 100 के ऊपर हुआ है। परसेंटेज निकालने के लिए क्या करते हैं? गुणा में 100, 100 से 100 काट दोगे तो कितना परसेंट प्रॉफिट आ जाएगा? 300 परसेंट आ जाएगा। तो इसका क्या आ जाएगा? करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला देखिएगा एवरेज से क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन जो देके चल रहे हैं ये एवरेज से क्वेश्चन देके चल रहा है। इन ए क्रिकेट टीम जिसके अंदर कितने प्लेयर हैं? 11 प्लेयर हैं। The average age of 11 player, 11 player की एवरेज एज कितनी दे दी? 28 साल दे दी। तो सीधी सी बात है, हम सम निकाल सकते हैं। सम किसका? 11 प्लेयर का सम कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा 11 प्लेयर का सम कितना आ जाएगा? 28 गुना में कितना आ जाएगा? 11। इस तरह से आप निकाल सकते हो। इसके बाद क्या क्या कह के चल रहे हैं? The average age of three group, three player, तीन ग्रुप बनाने हैं, ठीक, ठीक है। ये मानिए चलो मैंने तीन ग्रुप बना दिए, एक पहला ग्रुप, एक अगला ग्रुप और ये एक अगला ग्रुप। प्रत्येक ग्रुप के अंदर कितने कितने हैं? तीन तीन कैंडिडेट हैं। इसके अंदर भी तीन कैंडिडेट हैं, इसके अंदर भी तीन कैंडिडेट हैं। तो इनकी एवरेज दे दी है, थ्री प्लेयर्स ईच ऑफ ये एवरेज दे दी। सीधी सी बात, इन पहले तीन प्लेयर की मैं सम निकाल सकता हूँ। कितना दे दिया? 25, तो सम कितना आ जाएगा? पहले तीन प्लेयर की एज का सम 25 गुणा में कितना आ जाएगा? पिचहत्तर। नेक्स्ट तीन का भी सम निकाल सकता हूँ, कितना आ जाएगा? 28 गुणा में कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। अगले 30 वाले का निकालूंगा तो कितना आ जाएगा? 30 गुणा में कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। ठीक है, तो ये नो प्लेयर की एज का सम आ गया। अब आगे क्या कह के चल रहे हैं? The captain and the youngest player, जो सबसे जो छोटा प्लेयर है यंगेस्ट और कैप्टन, उनकी एज में डिफरेंस कितना है? 11 साल का दे दिया। अगर कैप्टन की एज कितनी है? 11 है, तो यंगेस्ट जो है उसकी एज कितनी हो जाएगी? 11 साल कम हो जाएगी, छोटा है उससे। ठीक है, तो सीधी सी बात है, इन तीन प्लेयर की एज, इन तीन प्लेयर की एज, इन तीन प्लेयर की एज, और ये नौवा प्लेयर, और ये कौन सा, सॉरी ये हो जाएगा नौ, तो ये हो गए, ये दसवां और ये ग्यारहवां, इन तीन इन सारे का सम करके किसके इक्वल रख देंगे? यहाँ हम जो है अट्ठाईस जो सॉरी ये जो ग्यारह प्लेयर थे अट्ठाईस से मल्टीप्लाई कराएंगे तो टोटल एज आएगी। तो इसको आप सोल्व करोगे ना तो ये आंसर आएगा थर्टी फाइव ईयर्स आएगा। इसको इस तरह से सोल्व करोगे, क्योंकि यहाँ पर जो माउस से अच्छी तरह से राइट नहीं हो रहा है, तो आप इसको सोल्व करना जो मैंने ट्रिक बताई है। यहाँ से पच्चीस तीन पिचहत्तर और तीन अट्ठा चौबीस, चार दो तीन दूनी छः, चौरासी नब्बे, इनको जोड़ो और जो है प्लस में कितना आ जाए दो एक्स, माइनस में कितना कर देना भाई, ये कर दोगे ग्यारह कर दोगे, ठीक है, दो सौ अड़तीस कुछ आएगा। और इसको गुणा कराओगे अट्ठाईस को जो है क्या नाम है, सॉरी इसको हाँ अट्ठाईस को गुणा कराओगे ग्यारह के साथ, ग्यारह के साथ, तो वो आंसर उसमें से घटा के दो से डिवाइड कराओगे तो मेरे ख्याल में ये सत्तर बचेगा, सत्तर बटे में कितना आएगा दो आएगा, और ये पैंतीस के ऊपर कट जाएगा, थर्टी फाइव इसका क्या आ जाएगा फाइनल आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, आइए देखिएगा।
तेरह क्वेश्चन, इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता। देखिए कॉमन सेंस यूज करनी इसके अंदर, ऊपर कितना है, ये इसको रिड्यूस फॉर्म में करना है, लोएस्ट फॉर्म के अंदर आपने राइट करना है। ऊपर कितना है थर्टी, नीचे कितना है ट्वेंटी फाइव। सीधी सी बात, आंसर कितना आएगा, एक से ज्यादा आएगा, क्योंकि इस इसके अंदर देखिए ये छोटा है, नीचे वाली संख्या बड़ी है, तो ये हो नहीं सकता है। ये तो अट्ठाईस बटे पच्चीस ये भी नहीं हो सकता है। आप देखिएगा अट्ठाईस और उनतीस, इसके अंदर गैप का एक ही डिफरेंस है और यहाँ गैप बहुत ज्यादा है, सीधी सी बात है। ये भी अगर कॉमन सेंस के साथ सोचा जाए तो ये भी नहीं हो सकता, तो बच कौन सा गया, डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसको सोल्व करते हैं, सिंपल करके लिखना, बहुत लोकल क्वेश्चन डाल रखे हैं मैथ के। तो यहाँ पर इसके अंदर देखोगे तो चार की पावर कितना कर सकते हो, तीन कर सकते हो, चार की पावर तीन कितना होते हैं चौंसठ। इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो चार की पावर कितनी आ जाएगी, माइनस तीन आ जाएगी। इस सारे की पावर कितनी है, माइनस एक बटा तीन है। इसको सोल्व करूंगा तीन से तीन, माइनस माइनस प्लस, कितना आंसर आ जाएगा, चार आंसर आ जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या कह के चल रहा है। A cistern can be filled by a tap, कोई भी टंकी है उसको पहला नलका है, यानी जो टैप होता है वो कितने घंटे में भर के चल रहा है भाई, चार हावर्स के अंदर उसको भर के चल रहा है। और एक दूसरा है वो उसको कितने में भर के, जो उसको एंटी एम्प्टी करता है यानी निकाल देता है, पानी को खाली कर देता है नौ घंटे के अंदर। Both of the tap are open, एक साथ उनको क्या कर दिया जाए, खोल दिया जाए, then कितने समय के अंदर जो है टंकी भर जाएगी। बहुत आसान क्वेश्चन है। तो दोनों जो है ये मान लीजिए टैप ए है और एक टैप क्या है बी है। पहला टैप इसको कितने समय में भरता है, ये भरता है चार घंटे के अंदर। दूसरा कितने समय में निकाल देता है पानी को, नौ घंटे के अंदर। दोनों का टोटल वर्क डन कितना आ जाएगा, टोटल वर्क डन निकाल सकते हैं टी डब्ल्यू यानी टोटल वर्क डन, ये आ जाए नौ चौका छत्तीस आ जाएगा, टोटल वर्क डन आ जाएगा। तो पहला कितने यूनिट काम करेगा पर घंटे के अंदर, पर घंटे के अंदर काम करेगा ये नौ यूनिट काम करेगा पहला जो इसको भर रहा है। और दूसरा कितना करेगा एक घंटे के अंदर, ये करेगा चार यूनिट, ठीक है। तो टोटल मिलके कितना काम करेगा, क्योंकि एक भर रहा है एक रिता आ रहा है, तो टोटल यूनिट कितना हुआ एक घंटे के अंदर, ये हुआ पांच यूनिट वर्क डन होगा, एक घंटे के अंदर पांच यूनिट वर्क डन होगा। टोटल वर्क डन कितना था, छत्तीस था, तो कितना समय लगेगा, छत्तीस से इसको पांच से डिवाइड कराओगे तो पांच जो होता है सात, सात पॉइंट दो इसका आंसर आ जाएगा, क्योंकि सत्तू पंजू पैंतीस, दो बचेगा, ये एक बचेगा, सॉरी एक जाएगा जीरो, पांच दूनी दस, तो सात पॉइंट दो हावर्स ये समय लेगा इसको भरने में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, which amongst the following is largest endocrine gland, gland जो आपने बतानी है, ठीक है। तो ये कौन सी होती है, थायराइड होती है। बायोलॉजी का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, थायराइड इसका आंसर आ जाएगा। भाई आजकल क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए पढ़िएगा। आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्राय पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग उन लैंपों के अंदर कौन सी गैस डाली जाती है, तो इसके अंदर डाली जाती है सोडियम। सोडियम का जो स्पेक्ट्रा होता है, सोडियम हमेशा किस तरह की लाइट इमिट करता है, येलो कलर कलर की करता है, ठीक है। और जो हाइड्रोजन होता है ये लाइट होती है, बिल्कुल लाइट येलो होती है, लेकिन सोडियम इसका परफेक्ट आंसर आएगा, ठीक है, आप बता सकते हो।
A groupware is, a group of ware is क्या है? ये एक सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, ये एक सॉफ्टवेयर होता है। वैसे से जो नेटवर्क जो कनेक्टेड किए जाते हैं, एक मिनट आप इसको कंफर्म करना भाई, इसका जो है मेरे ख्याल में तो ये सॉफ्टवेयर आना चाहिए, क्योंकि ग्रुप वेयर जो होता है एक प्रोग्रामिंग होती है, यानी जैसे ये स्क्रीन टच कोई भी सिस्टम होता है ना, उसको कैली कैलिपर जो किया जाता है उसको स्क्रीन टच करने के लिए हम उसे कॉर्नर के अंदर हम ऐसे टच करते हैं, फिर उसकी जो स्क्रीन टच जो स्क्रीन काम करना स्टार्ट करती है, तो शायद ये सॉफ्टवेयर आएगा। लेकिन कुछ लोग बता रहे हैं कि नेटवर्क को जो है इससे जोड़ने का काम भी होता है, लेकिन आप इसको कंफर्म करके बताएं, नीचे जो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर डालें, इन दोनों में से एक है। अगला देखिए, noble gas use for the treatment of cancer. कौन सी गैस है, कौन सी नोबल गैस है जिसका हम जो यूज करते हैं ट्रीटमेंट। नोबल गैसेज वो गैसेज होती हैं जो दूसरे के साथ रिएक्शन नहीं करती, जैसे हीलियम, हीलियम हमेशा फ्री स्टेट में मिलता है, कभी एच ई टू नहीं मिलेगा आपको। ऑक्सीजन जो होती है इसके मॉलिक्यूल जो, जो होते हैं दोनों एटम जुड़ जाते हैं, ये एक नोबल गैस के अंदर नहीं आती है। क्रिप्टॉन, आर्गन, रेडन, ये सारे जो होती है noble gases, noble gases these are those gases which does not combine या फिर जो अदर्स के एलिमेंट के साथ नहीं जुड़ती हैं। तो ये जो ट्रीटमेंट किसके लिए भाई, जो है कैंसर का ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है, रेडन इसका जो होता है रेडॉन इसका गैस का यूज किया जाता है। इसका ये आप करेक्ट आंसर जो है बता सकते हो। तो अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। पीवीसी पॉलीविनाइल जो होता है ये इसका जो कहाँ यूज किया जाता है, किस चीज को बनाने के लिए, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है ये। हमेशा प्लास्टिक के जितनी प्लास्टिक की चीजें होती हैं, प्लास्टिक पाइप्स वगैरह, उनके अंदर पीवीसी का यूज किया जाता है। कभी जो होता है कोई प्लास्टिक जो है पाइप लेके आए हो आप दुकान के ऊपर, उसके ऊपर पीवीसी लिखा हुआ आपको जरूर देखा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। देखिएगा 21 का क्वेश्चन क्या कह के चलते हैं, which ancient city of Haryana was known as the, क्या किस नाम से, सर्पदमन, सर्पदमन के नाम से जाना जाता है। सर्पदमन यानी सफीदों को जाना जाता है। सफीदों ये शहर पड़ता है किस कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है, ये पड़ता है जींद डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है, सफीदों को जाना जाता है। ये इसका आंसर आ जाएगा। हरियाणा जी के क्वेश्चन जो है स्टार्ट हो गए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एट विच प्लेस हरियाणा यानी लिबर्टी शूज जो है, बहुत लोकल लो लेवल के क्वेश्चन डाल रखे हैं हरियाणा के जो है। ये आ जाए लिबर्टी शूज वाली जो है मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री कहां पर है, ये है करनाल के अंदर है, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which city of Haryana well known as the city of weavers, यानी जो बुनकरों के शहर किसको बोलते हैं, पानीपत को बोलते हैं। मेरी जो काफी जो पहले आपने वीडियो लगाई होंगी तो ये सारे क्वेश्चन वहां से कवर हो रहे हैं। और एक और मैं आपको बता दूं तो दूसरी जो है मैंने इंडिया जीके की जो वीडियो डाल रखी है वो भी अटेंड करें, उनमें से क्वेश्चन आएंगे क्योंकि इंडिया जीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं काफी। अगला और बिल्कुल लो लेवल का क्वेश्चन डाला है, how many member are nominated in Rajya Sabha. Rajya Sabha के अंदर 5 मेंबर होते हैं, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ये आप बता सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इन द मेमोरी ऑफ जो होता है किसका भाई, यानी च्यवन जो ऋषि है कौन सी हिल पहाड़ी के अंदर उसका जो मेला भरा जाता है, ये होता है ढोसी हिल, ठीक है, ढोसी हिल की पहाड़ियों के अंदर जो होता है च्यवन ऋषि का जो है मेला भरा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अठारह सत्तावन के संग्राम में बल्लभगढ़ के किस राजा ने बलिदान दिया था, नाहर सिंह ने दिया था। बहुत आसान क्वेश्चन है, ये पिछले पेपर के अंदर भी 13 तारीख वाला पेपर था उसके अंदर भी आया हुआ था क्वेश्चन।
अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। रिसेंटली जो है पशुधन योजना, ये भी पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर आया हुआ था, अभी आपको मैं बता देता हूँ। पशुधन बीमा योजना जो है लॉन्च की गई थी, which minister of Haryana government, कौन से थे? वो थे ओपी धनखड़, ठीक है। ओपी धनखड़ ने इसको लॉन्च किया था पशुधन बीमा योजना को, पीछे वाले पेपर में भी आया था, कई क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं। Who is the current जो होता है managing director, director of H S I I D C, इसके जो है कौन है? इसका मतलब होता है, इसकी फुल फॉर्म बता देता हूँ। एच का मतलब होता है हरियाणा स्टेट, और आई से मतलब होता है इंडस्ट्री एंड इंस्टीट्यूट, डी का मतलब होता है डेवलपमेंट, सी का मतलब होता है कॉर्पोरेशन। इसके जो है डायरेक्टर मैनेजर कौन, जो मैनेजिंग कौन है? सुधीर राजपाल इसके जो है आप डायरेक्टर मैनेजिंग है, ठीक है, प्रबंध जो है जो है निदेशक आप बता सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इन हरियाणा किंग जो है Janmejay is associate with the town, ये होता है सफीदो, सफीदो पड़ता है जींद के अंदर, इसके साथ इसका लिंक है भाई इस राजा का। In Haryana government who hold the minister of women and child development, information, public relation and current affairs, ये है कविता जैन, ठीक है भाई, कविता जैन को ये डिपार्टमेंट संभाल रखा है, करंट अफेयर्स से क्वेश्चन है। How many administrative division are, four division है, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, आप बता सकते हैं अभी। Who was the first state poet of Haryana, इससे लोकल क्वेश्चन क्या हो सकते हैं, बिल्कुल इतने आसान जो है, इसका आंसर आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा, उदयभान जो है हंस, ये पहले जो है राज्य कवि थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, देखिएगा next question, boundary of which district, बहुत आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन है। रोहतक जो है डिस्ट्रिक्ट, इसकी बाउंड्री किसी भी स्टेट के साथ टच नहीं करती इंडिया के, it's very simple. Iron man को किसको जाना जाता है, बंसीलाल को जाना जाता है, ताऊ देवीलाल को ताऊ के नाम से जाना जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ये आयरन थे, मैन थे ये, लेकिन ये पूरे इंडिया के थे, ये बात को याद रखना भाई। Which district of form at last, सबसे लास्ट में कौन सी डिस्ट्रिक्ट बनी थी, सबसे लास्ट में बनी थी पलवल बनी थी। और पलवल को बनाया गया था किससे हटा के, इस किसमें से बनाया गया था, सॉरी फरीदाबाद में से इसको बनाया गया था, 2008 के अंदर इसको बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Birla temple of Kurukshetra located कहाँ है, ब्रह्म सरोवर के नजदीक है, ठीक है, ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्रा के अंदर। इतना सिंपल सा क्वेश्चन है। Which of the following is not division in Haryana, चार डिवीजन है, कौन सा है, हिसार है, रोहतक है, गुड़गांव, ये डिवीजन के अंदर आते हैं, करनाल नहीं आते हैं, ये आप बता सकते हैं, करनाल इसका जो है नहीं है डिवीजन के अंदर नहीं आते हैं। Who consider Guru Jambheshwar university कहाँ है, वैसे तो गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी हिसार के अंदर है, लेकिन बिश्नोई जो है उसको किसका जो है अवतार मानते हैं, भगवान विष्णु का मानते हैं, बिश्नोई जो है कास्ट जो होती है वो लोग इसको मानते हैं। इतना सिंपल है, ये भी बहुत आसानी है। अगला क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। What is the full form of K M P, K M P की जो फुल फॉर्म क्या होती है ये आपने बताना है। तो देखिएगा के एम पी क्या होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है कुरुक्षेत्रा, ये नहीं होती है, ये भी नहीं होता है, ये आएगा कुंडली और जो है मानेसर पलवल, हाँ ये आएगा, ठीक है, कुंडली मानेसर पलवल के एम पी, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाए। रियो ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट जो होता है साक्षी मलिक, बिल्कुल जो है ये कोई क्वेश्चन नहीं होता है पूछने का। तीन सितंबर वैसे तो ठीक है, तीन सितंबर 1992, ये कोई इससे यानी इस क्वेश्चन से पता चलता है कि एग्जामिनर के पास कोई क्वेश्चन ही नहीं था, कोई यानी कोई ऐसा अच्छा क्वेश्चन नहीं था डालने वाला, बर्थडे ही वो पूछ लिया रियो ओलंपिक के अंदर, इतनी थोड़ी हिस्ट्री किसी वो करते हैं जहाँ बिल्कुल डीपली में जाते हैं। Who guided Chandragupta Maurya to become the ruler of Magadha, ठीक है, यानी किसने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था? ये कौटिल्य ने किया था, कौटिल्य ने किया था। तो ग्रीक राजदूत जो था मेगस्थनीज ने अपनी कौन सी पुस्तक लिखी थी? उसने लिखी थी इंडिका, ठीक है, इंडिका इसका राइट आंसर आ जाएगा। Which river originated in the Manas जो है मानसरोवर, देखिए ऑप्शन से देखते हैं, यमुना ज्योति यमुना निकलती यमुनोत्री से, गंगा निकलती गंगोत्री से, नर्मदा तो दक्षिण भारत की नदी आ जाएगी तो वैसे ही गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि मानसरोवर कहाँ पड़ता है? मानसरोवर ये जो ऊपर पहाड़ियों में है, तो ये इसका आ जाएगा, क्या आ जाएगा? ब्रह्मपुत्रा होती है, ब्रह्मपुत्रा जो नदी है ये चाइना के अंदर से बहती हुई परली साइड से जो है पूर्व की साइड से अरुणाचल प्रदेश जो है उस साइड से क्या कहाँ एंट्री करती है, इंडिया के अंदर एंट्री करती है, और बांग्लादेश से होती ये बंगाल की खाड़ी खाड़ी के अंदर जाके गिरती है। For which of the following minerals are Singhbhum and Haji जो हाजीरबाग, ठीक है, ये दो जो हैं जगह के नाम है, ये दोनों जगह कहाँ है? बिहार के अंदर है, सिंहभूम और हाजिरी बाग। ये किसके लिए? वहां कोयला ही होता है, ठीक है, कोयला मिनरल्स मिलता है, ये बता देना आप। Which was the first Indian state formed on the, यानी भाषा के आधार पे कौन सा पहला स्टेट बना था? भाषा के आधार पर बना था आंध्र प्रदेश, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए आपकी कम से कम 25 साल आपकी एज होनी चाहिए। 25 साल की एज में आप प्रधानमंत्री बन सकते हो अगर आपके अंदर कुछ है तो, एंजॉय करोगे। Which five year plan had adopted removal of poverty, यानी कौन से फाइव ईयर जो प्लान जो लॉन्च करती है एनडीसी जो जो होता है काउंसिल जो डेवलपमेंट होती है, ठीक है, फाइव ईयर जो प्लान बनाए जाते हैं योजनाओं के अंदर, कमीशन के अंदर आप पढ़ोगे, ठीक है, पॉलिटिक्स के अंदर, तो सेकेंड थर्ड फोर्थ सिक्स्थ, वैसे तो कई जगह ये शायद फिफ्थ होना चाहिए, लेकिन इसका आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिक्स्थ ये प्लान आ जाएगा। मैंने कई जगह फिफ्थ ही पढ़ा है भाई, इसके ऊपर मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन फिफ्थ तो इसके अंदर है भी नहीं है, तो इसका सिक्स्थ जो है ये आंसर आ जाएगा।
During whose rule was rupee coin first mention in India? कौन सा जो था शासनकाल में रुपए का सिक्का भारत में प्रथम बार, प्रथम बार जो है डाला गया था, किसके शासनकाल में? ये थे सुल्तान शेर शाह सूरी। ये आ जाएगा सुल्तान शेर शाह सूरी, छठी शताब्दी के जो शताब्दी उसके अंदर नजदीक था ये कुछ। Name the Indian state which has given most Nobel Prize winner. जो नोबेल प्राइज विनर जो हैं गुरुदेव यानी जो थे रविंद्रनाथ टैगोर, <clears throat> यानी जो थे वही नोबेल प्राइज के बताना है, जिस तरह 2000 जो है क्या नाम शायद 14 के अंदर जो थे कैलाश सत्यार्थी को मिला था नोबेल प्राइज पीस के फील्ड के अंदर, सीवी रमन को सबसे पहले जो भौतिकी के अंदर मिला था यानी फिजिक्स के अंदर मिला था। यानी कौन सा स्टेट है जिसने सबसे ज़्यादा जो है नोबेल प्राइज विनर्स दिए हैं? ये आ जाएगा वेस्ट बंगाल से ज़्यादा बिलोंग करते हैं। मध्य प्रदेश का जो उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट का शासन कहाँ पर है? ये है, ये आ जाएगा इंदौर, भोपाल, जबलपुर आ जाएगा, जबलपुर के अंदर अभी, ठीक है, भोपाल के अंदर जो है, सॉरी मध्य प्रदेश के अंदर जबलपुर जो है, ये आप बता सकते हो, ठीक है, जबलपुर इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Name the first Indian to win, win the Oscar award. कौन सा जो पहला इंडियन था जिसने ऑस्कर, ऑस्कर जो अवार्ड जो था इसको जीता था? ये आ जाए भानु जो था भानु अथैया, भानु अथैया इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Who was the first Indian managing director of the World Bank? World Bank जो है, ठीक है, इसका जो मैनेजिंग डायरेक्टर था कौन थे? ये थे गौतम काजी। गौतम काजी इसके जो थे फर्स्ट इंडियन थे जो वर्ल्ड बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे। In which year of the first general election held? उन्नीस सौ इक्यावन बावन, सिंपल सा क्वेश्चन है, इक्यावन बावन के अंदर पहले आम चुनाव हुए थे भारत के अंदर आजादी के बाद। When was Mahatma Gandhi assassinated, यानी उसकी जो मृत्यु जो नथुराम गोडसे ने करी थी, ठीक है, ये 1948 के अंदर करी थी। 1948 थोड़ा वैसे एक ही ऑप्शन में नजर आ रहा है, आपको डेट इतनी याद रखने की जरूरत भी नहीं थी। तो जनवरी जो था 30 जनवरी 1948 के अंदर नथुराम गोडसे ने गांधी को गोली मार दी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। ये क्वेश्चन जो था क्या नाम है, 13 तारीख को था पेपर हुआ था, उसके अंदर भी दे रखा था। In which year was the United Nation formed? 1945 के अंदर यूएन यूनाइटेड नेशन बना था। In which year did the French Revolution, बहुत आसान है, उन्नीस सौ, सॉरी, 1789 के अंदर फ्रांस की क्रांति हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, what are the imaginary line parallel to the equator called? क्या बोलते हैं? लॉन्गिट्यूड्स बोलते हैं, दिशांतर रेखाएँ कहा जाता है। कंगारू जो होता है ये ऑस्ट्रेलिया से संबंध है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, छोटे क्लासों से पढ़ते आ रहे हो आप। इन विच ईयर, ये भी भाई जो है पिछले पेपर के अंदर आया था 13 तारीख वाले के अंदर, यूएन का हम सदस्य कब बने थे? हम यूएन के जो थे सदस्य ये हम बने थे, कौन से साल के अंदर बने थे भाई? यूएन के सदस्य बने थे हम 1945 के अंदर शायद बने थे हम। एक मिनट मैं इसको जो है शायद हाँ जो थे, हाँ 1945 के अंदर ही बन गए थे, ठीक है। यूएन जब गठित किया गया था 1945 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। मुझे कंफ्यूजन नहीं कहीं 1947 तो नहीं, इसलिए ये 1945 इसका करेक्ट आंसर, ये बिल्कुल सही है। Who founded the Red Cross? Red Cross जो थी सोसाइटी ये जिनेवा के अंदर है, ठीक है, स्विट्जरलैंड के अंदर पड़ता है जिनेवा शहर जो है। ये करी थी हेनरी डोनाट ने, इसकी करी थी, डोनाट ने इसकी वो स्थापना करी थी, इसके फाउंडर है Henry Dunant. Through which organs does a fish respire? कौन सी ऑर्गेन से जो होती है मछली सांस लेती है? मछली हमेशा सांस लेती है, किससे लेती है? गिल से लेती है, ठीक है। विच लेंस आर जो होते शॉर्ट साइटनेस, जो ये डिफेक्ट होता है, आई के तीन डिफेक्ट होते हैं, मायोपिया, हाइपर मायोपिया, प्रेसबायोपिया। तो जो शॉर्ट साइटनेस होता है मायोपिया बोलते हैं इसको, इसको ठीक किया जाता है कॉनकेव लेंस से। ये होता है कॉनकेव लेंस जो एंड पे से मोटा होता है, बीच में से पतला होता है, लाइट को बिखेरता है, ठीक है, ये आप बता सकते हो। इसके अंदर रेटिना से पीछे इमेज बनने लग जाती है, तो ये लाइट को थोड़ा बिखेर के क्या करेगा, नहीं सॉरी रेटिना से आगे बढ़ती है और फिर फाइनल रेटिना के ऊपर इमेज बनाता है कॉनकेव, ये लेंस आ जाएगा, ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, who was the first Indian to score a century test cricket? ये किसने करी थी? लाला, किसने करी थी? अमरनाथ ने इसको करी थी, ठीक है, पहली सेंचुरी बनाई थी लाला अमरनाथ ने टेस्ट क्रिकेट के अंदर। शतक बनाने वाले पहले भारतीय कौन थे? लाला अमरनाथ। प्राचीन ओलंपिक खेलों का शुभारंभ किसने किया था? ये ग्रीक वासियों ने किया था, the Greeks इसका आंसर आ जाए, ग्रीक वासियों ने। बाकू किस देश की राजधानी है? बाकू है, ये है अजरबैजान की है, अज, अजरबैजान की है, ठीक है, ये जो है एशिया के अंदर ही कंट्री पड़ती है, अजर अजरबैजान। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? 26 जुलाई को। 1999 के अंदर ये लड़ाई हुई थी पाकिस्तान के साथ, कारगिल विजय, जिसके ऊपर हमने विजय प्राप्त करी थी 26 चौथा, उस समय बीजेपी ही पार्टी थी, ठीक है। भारत का प्रथम भूमिगत संग्रहालय यानी अंडरग्राउंड जो म्यूजियम, ये जो है कहाँ है? ये दिल्ली के अंदर बनाया गया है, पहला न्यू दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या क्या चलता है। Prime Minister Narendra Modi release a theme song for Tiranga Yatra to be organise from 16 to 13 August to mark 17 year of Independence Day. The theme song 17 साल आजादी याद करो कुर्बानी हैज बी कंपोज। ये किसके कंपोजर कौन थे? ये थे डॉक्टर जो थे गजल श्रीनिवास, इसके जो थे कंपोजर थे इस सॉन्ग के, ये जो ये जो थीम थी, ये जो सॉन्ग गाया गया था, ठीक है।
Pema Khandu sworn in the chief, ये जो है सीएम बने हैं पेमा खांडू, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की मुख्यमंत्री की इन्होंने शपथ ली थी 17 जुलाई 2016 के अंदर। करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछ रहा है अब ये किस देश की में रियो ओलंपिक, बहुत आसान है, ब्राजील के अंदर बहुत बुरी हालात रही थी हमारी, ठीक है। अगला क्वेश्चन के अंदर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या कह के चल रहा है। If the first and second digit in the sequence, या एक सीक्वेंस दे दी है, रीजनिंग का क्वेश्चन इंटरचेंज, पहले दूसरी को चेंज कर दीजिएगा, थर्ड फोर्थ को चेंज कर दीजिएगा, फिफ्थ सिक्स को चेंज कर दिया। So on which digit would be seven counting left side से आपने गिनना है। देखिए मैं करता हूं चेंज, भाई नौ की जगह क्या आ जाएगा पांच, और सॉरी नौ की जगह पांच आ जाएगा और पांच की जगह नौ आ जाएगा। देखो मैं चेंज करके लिखता हूं, नौ पांच एक आठ दो, ये तीन आ जाएगा, ठीक है। अब चार आएगा और सात पीछे चले आ जाएगा, आठ आगे आ जाएगा, तीन पीछे चले आ जाएगा। सेवंथ बतानी पीछे से, लेफ्ट से, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसका क्या आ जाएगा करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेवेंटी वन का जो है राइट आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एट। बहुत आसान क्वेश्चन था, ये आप कर सकते हो। अगले क्वेश्चन के अंदर हम मूव करते हैं, चलिए चलते हैं। भाई सेवेंटी वन टू का क्वेश्चन आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे, यहाँ पर स्पेस नहीं, इसको समझाने के लिए आप इसको जो कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं, इसको सोल्व करके बताएं, मैं वेट करूंगा आपके आंसर का। अगला क्वेश्चन देखिए, choose the correct alternative. पोडली, पोडली जो होती है, पोडली एक कुत्ता ही होता है ये, ठीक है, जिसके जो नीचे डाडी डाडी जो होती है ना, ऐसी थोड़े से नीचे हेयर हो ठोडी के नीचे, उसी उस कुत्ते को बोलते हैं। एक प्रजा, ये एक उसकी स्पेसीज यानी एक जो नस्ल बोल सकते हैं आप। मोनग्यूज किसकी होती है? मोनग्यूज डियर यानी हिरण की होती है, एक लार्ज हिरण की हो जाएगी। इस पे ये आंसर, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह के चल रहा है। In the following forward three are alike, यानी तीन किसी ना किसी मैनर से वो क्या है, सेम है। फोर्थ वन is different, चौथा क्या अलग है, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, ये आपने मिलते जुलते नहीं लग रहे तीनों ही तीनों, ठीक है। और ये क्या आ जाएगा, विक्रमादित्य, ये इसका क्या आ जाएगा, अलग आ जाएगा answer. Choose the missing term out of the given. देखिए मिसिंग टर्म आपने निकालनी है। चार के बाद क्या दे दिया, नौ, नौ के बाद क्या दे दिया, सोलह, तो यहां से चार पांच नौ और नौ और सात सोलह, और सोलह और नौ कितना हो जाएगा, पच्चीस, पच्चीस देख लो कहाँ कहाँ तीन नाम है, ये तो ऑप्शन गलत हो गया वैसे, ठीक है। अब सी, सी के बाद क्या है, एफ, एफ के बाद क्या है, आई, तो आप क्या लिख लीजिए, ए बी सी डी लिख लीजिए, उन्हीं से के अकॉर्डिंग जो है यहाँ देख लो, बहुत आसान है, सीरीज लिख लो भाई ए बी सी डी की, तो इसका आंसर आएगा मेरे ख्याल में एल ट्वेंटी फाइव ओ, इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगर आप इसको सोल्व करोगे तो सीरीज ए बी सी डी वाले लिख लेना, अल्फाबेट से ट्वेंटी सिक्स, उनके अकॉर्डिंग रीजनिंग के जितने भी होते हैं क्वेश्चन आप इजिली से सोल्व कर सकते हो।
अगला क्वेश्चन देखिए, मैथ का थोड़ा ठीक क्वेश्चन है, लेकिन इतना खास लेवल नहीं इसका भी। एक मिल्क मैन के पास दूध कितना है, प्योर मिल्क है, मिल्क कितना उसके पास मिल्क है, ये मिल्क दे दिया, कितना दे दिया, 20 लीटर मिल्क दे दिया। ही मिक्स 5 लीटर पानी, यानी ये दूध के अंदर कितना मिला दिया, दूध के अंदर वाटर, वाटर मिला दिया कितना, 5, तो कितना सॉल्यूशन हो गया, मिक्सर कितना हो गया, 25 लीटर। प्योर मिल्क का रेट कितना है, प्योर मिल्क का रेट दे के चल रहा है, ये कितना दे के चल रहा है, यो दे के चल रहा है 18। तो सीधी सी बात है कितने रुपये हम खरीदा हुआ, तो 20 गुणा में के कर दो 18, तो यो आ जाएगा 18 दूनी 36, 360 रुपये उसके लग गए होंगे। और इसी रेट के ऊपर इस मिक्सर ने बेचा तो कितना फायदा करेगा, अब 25 लीटर बेचना है 18 के हिसाब से, तो बेच देंगे भाई पच्चीस अट्ठा दो सौ बीस और पच्चीस और बीस कितना हो जाएगा, ये हो यार मेरे ख्याल में 45, ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस। और बेचा कितना में, सेलिंग प्राइस 450 में कितना अंतर आ गया, 50 रुपये तो आड़े 40 ये कितने फायदा हो गया, 90 रुपया फायदा हो गया। कितने के ऊपर फायदा हो गया, 360 के ऊपर फायदा होया, क्योंकि कॉस्ट प्राइस के ऊपर हम बात करते हैं। गुणाम परसेंटेज के लिए क्या कर देंगे, 100, 0 तो 0, नौ एकम नौ, नौ चौका छत्तीस और चार कितना आ जाएगा, 25% आ जाएगा। देख लो ऑप्शन है कि 25 ही हो रहा भाई, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं भाई, देखिएगा one of two buses complete a journey, एक चल रही है 300 किलोमीटर कितने समय में, पंद्रह बटे दो घंटे के अंदर। तो सीधी सी बात है इसकी स्पीड निकाल लो भाई, स्पीड का फॉर्मूला आया करे कि यार डिस्टेंस बटे में टाइम, यानी 300 बटे में टाइम करूंगा तो 300 बटे में पंद्रह बटे दो मुद्दा जाऊंगा तो दो उपरांत जाऊंगा, पंद्रह दूनी तीस और तीस दूनी पंद्रह दूनी कितना आ जाए तीस, बीस दूनी कितना आ जाएगी, पहली स्पीड आ जाएगी, कितनी आ जाएगी भाई, पहली बस की जो स्पीड है 40 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड आ जाएगी। एंड अदर कितनी डिस्टेंस कवर करा है 450 कितने समय के अंदर, 10 घंटे के अंदर इसकी कितनी स्पीड आ जाएगी, 45 आ जाएगी। दोनों रेशो निकालना 40 और रेशो 45, यानी इस पर काट दो पाँच पर पाँच अट्ठा चालीस, पाँच निम पैंतालीस, आठ रेशो कितना आंसर आ जाएगा, 9 इसका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो नंबर है जिनका एचसीएफ कितना दे दिया, 23 दे दिया। एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, और एलसीएम का मतलब होता है लोअर जो होता है, लो जो लिस्ट कॉमन मल्टीपल जो होता है इसको बोलते हैं। और जो लिस्ट कॉमन मल्टीपल एलसीएम के दो फैक्टर दे दिए, कितने दे दिए, 13 और 14, ठीक है। तो हम किन्हीं भी दो नंबरों के जो है ना एलसीएम निकालते हैं और एचसीएफ निकालते हैं। यहाँ पर मानिए चलो यो नंबर है एक्स पहला और यो नंबर है वाई। सीधी सी बात है, इनमें हाईएस्ट कॉमन कितना है, 23 है, ठीक है। और ये दो फैक्टर दे दिए, कितने मान लेता हूँ, ये मान लेता हूँ आठ, एक तो मान लूँ 13, अरे कितना मान लूँ 14 मान लूँ, ठीक है। जित इसी तरह से आया हुआ यो इस हाथ ने जो रहा करे ना उरन जो है ये लेफ्ट साइड उर्ली साइड राइट हो जाएगा। ये जो होया करे ना ये के बता दोगे तामी ए, ये बता दोगे यो तो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा 23 तो हो जाएगा एच सी एफ। और इन तीनों आगे मल्टीप्लाई किया करे एलसीएम, तो सीधी सी बात ही एलसीएम होया करना है। अब इनमें तो बड़ा नंबर कौन सा आया होया होगा, यो वाला बड़ा नंबर होगा जिद्दे ये रिजल्ट चौदह आया है, है ना, तो ये आया है। तो अब क्या कर दो भाई, अब इसमें से तेरह कॉमन गया, अगर इन दोनों ही गुणा करा दूं मैं, सॉरी तेईस कॉमन गया, तेईस और चौदह ही गुणा करा दूं तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तेईस और चौदह की तीन चौके बारह, दो लास्ट में आओगा तो यो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। आसान क्वेश्चन है बहुत, थोड़ी सी कॉमन सेंस यूज करनी है आपने यहाँ पर बस, और कुछ नहीं इसके अंदर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तीन क्या है, लगातार नंबर है, ए ये दे दिए, तीन कंजक्टिव ओड नंबर है, ठीक है, यानी लगातार, कंजक्टिव मैंने होते हैं लगातार ओड नंबर, ओड नंबर कौन सा होता है, एक तीन पांच, ठीक है, ये ओड नंबर होते हैं। तो मान लेता हूं पहला कितना है, एक्स है, तो दूसरा कितना हो जाएगा, एक्स प्लस में दो हो जाएगा, तीसरा कितना हो जाएगा, एक्स प्लस में दो, कितना हो करूंगा, चार करूंगा, क्योंकि देखो एक बार इस सीरीज को सेटिस्फाई करता हूं, एक लूंगा तो एक प्लस में दो तीन और एक प्लस में चार पांच, यानी ओड बन रहे हैं और इंटीजर मिल रहे हैं। अब क्या कह के चल रहा है, पहले का तीन time, three time of the first जो है कितना ज्यादा, थ्री टाइम्स ऑफ the जो है किससे, यानी थ्री जो है मोर, यानी तीन ज्यादा है किससे भाई, ट्वाइस the third, third ने ट्वाइस कर दो, थर्ड ने ट्वाइस करूंगा, पहले थ्री टाइम्स करो, पहला थ्री टाइम्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स, यो ज्यादा है, कितना ज्यादा है, थर्ड जो थर्ड है उसका क्या कर दो, ट्वाइस करो, ट्वाइस करूंगा दो, और थर्ड नंबर कौन सा है, एक्स, और प्लस में कितना आ जाएगा, चार, और कितना ज्यादा से यो तीन ज्यादा है, गुणा कराओगे तो दो एक्स आओगा, तो ये कितना हो जाएगा, तीन एक्स माइनस दो एक्स, एक्स बचेगा, और चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, आठ न परन पटकूंगा प्लस का होगा, और आठ और तीन कितना हो जाएगा, आठ और तीन मेरे ख्याल में ग्यारह आया करें, तो इसका ग्यारह की आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एल्फ्रेड नोबल, एल्फ्रेड ये जो स्वीडिश के अंदर जो थे, एक जो एक केमिस्ट थे, उनके नाम से जो थे नोबेल प्राइज स्टार्ट हुए थे। इस एसोसिएट विद इन्वेंशन उसने क्या दिया था, उसने दिया था डायने जो होता है डायनामाइट, ये इसने दिया था, ठीक है, इसे स्टार्ट हुए थे डायनामाइट। 82 के क्वेश्चन के ऊपर हम बात करते हैं, बैंकिंग ऑफ कर्व। जैसे आपने देखा हुआ कि भाई यो जो ऐसे मुड़ते हैं ना रोड के ऊपर जो होता है, कोई टर्न होता है, वहां पर इसको सर्कुलर पाथ दिया जाता है, यानी टर्न किया जाता है, कर्व शेप दी जाती है। क्यों? सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कराने के लिए। आंसर तो यही है, सेंट्रीपिटल फोर्स मिलेगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है जो दूर फेंक दे, यानी सेंटर से दूर फेंक दे, तो ये तो हो नहीं सकता, हमने कोई भी व्हीकल को दूर थोड़ी फेंकना है। सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन, अब सीधी सी बात है, फ्यूगल ऑसिलेशन भी नहीं लेगा, दूर फेंकने वाला। एंगुलर वेलोसिटी, अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ के अंदर रोटेट करे तो एंगुलर वेलोसिटी तो वैसे ही आ जाएगी। तो मेन क्या फैक्ट होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कराने के लिए उनको कर्व शेप दी जाती है। जो होता है डायमंड, डायमंड जो होती है कार्बन की फॉर्म होती है, कौन सी फॉर्म है, क्रिस्टलाइन है, अमोर्फस सॉलिड होते हैं, ये अलग चीज होती है। एल्कलाइन सारी ये अलग चीज होगी, ये भी केमिकल, केमिकल तो घने टाइप के होते हैं, केमिकल तो वैसे ही नहीं होता है। डायमंड तो एक हार्डेस्ट सब्सटेंस है, तो इसके क्या आ जाएगा, क्रिस्टलाइन, इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। साइंस की फील्ड से आंसर क्वेश्चन चल रहे हैं भाई।
Which of the following gases do plant and tree give out during photosynthesis? Photosynthesis एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसके अंदर पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो हाइड्रोजन नाइट्रोजन का तो वैसे ही कोई रोल नहीं है, ये ऑप्शन वैसे ही खत्म हो गया, ऑप्शन भी नहीं देने आ रहे हैं, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। बहुत आसान लेवल के ऊपर ही दे रखा है क्वेश्चन, बहुत ही लो लेवल इस क्वेश्चन का, क्योंकि ऑप्शन क्या दो अच्छे देने नहीं आए। Food is normally digest in, normally digest कहाँ हो जाता है, 90% से अब हो जाता है। फूड कहाँ डाइजेस्ट होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ये जो है डाइजेस्ट होता है भाई। इसके बाद जो था 85 क्वेश्चन हमारे हो गए हैं, आगे चलते हैं। फाइंड द करेक्टली स्पेल्ड, आपने बिल्कुल करेक्ट जो स्पेल है वो आपने इनमें से निकालना है। ये इंग्लिश का क्वेश्चन होता है, ये थोड़ा सा भाई आपकी जो है वो कैप वगैरह ये अच्छी है तो उस बेस पे आपको ज़्यादा वर्ड आते हैं तो उस बेस पे इसको कर लोगे आप, ठीक है। तो ये देखिए चल रहा है ऑक्टो जनरेशन, ऑक्टो जनरेशन कोई वर्ड नहीं होता है। यहाँ से जो होता है ना, क्या नाम है, ई आर वर्ड हटेगा इसके अंदर। ऑक्टोजन ये वर्ड होता है, क्या होता है, ये होता है ऑक्टो जनरेशन, ई आर नहीं आएगा यहाँ पर, जो ये ई आर नहीं आएगा, ऑक्टो जनरेशन होता है। ऑक्टो जनरेशन वो होता है जो अगर इस वर्ड को हटा देता हूँ, यहाँ से ई आर हटा देता हूँ तो फिर ये करेक्ट बन जाता है। फिर इसका एक मीनिंग निकलता है, यानी जिस आदमी की एज 80 और 89 या 90 के बीच में होती है उसको बोलते हैं। सेंट्रे, जो सेंट्रेनियन ये जो होता है, और नीचे कौन सा देखे चल रहा है, प्रोप्रिसिएटर, प्रोपिसिएटर, और नीचे देखे चल रहा है एमेच्योर, ये भी स्पेलिंग गलत है, या ई आगे आएगा, ये भी मिसस्पेल्ड हो गया, ये ये जो है गलत है ये भी, ठीक है। तो इसका आंसर ये भी मुझे ठीक लगता है, ये वाला इस, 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 इसका मीनिंग होता है जो आदमी 100 के नज़दीक चले आ जाए, ठीक है। तो इसका वैसे कई जगह आंसर जो है भाई, इसका आंसर बी भी हो सकता है, आंसर सी भी हो सकता है मेरी तरफ से, ठीक है, क्योंकि मुझे दोनों वर्ड ही करेक्ट स्पेल लग रहे हैं, ठीक है। तो ये इसका बी मोस्टली ज़्यादा करेक्ट है, लेकिन दोनों हो सकते हैं इसके आंसर। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलिएगा, fill the blank with appropriate preposition, preposition लगानी। सडनली सी टर्न अवे, देखो अवे फ्रॉम, फ्रॉम आएगा, सीधी सी बात है, ऑफ तो आ नहीं सकता और विद भी नहीं आ सकता, अवे विद द विंडो, कोई मतलब जो जची को नहीं, बात सी जची को नहीं, एक बार थोड़ा सा पुट करके देखा करो। Window and stood Khalistan the glass, तो फ्रॉम स्टूड टू, टू नहीं होगा, ठीक है, तो इसका आ जाएगा फ्रॉम, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा फ्रॉम बिफोर, ग्लास टूटने से पहले वो क्या हो गई, वहां से हट गई, टर्न हो गई हो, ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए choose the word that best express the meaning of the underline word, बिल्कुल करेक्ट बढ़िया मीनिंग को करके चले, नहीं सिनोनिम बताना आपने लगभग। डिस्प्ले यानी किसी चीज को शो करना, डिस्प्ले करना, डिस्ट्रीब्यूटेड में तो बांटना आएगा, रिफ्यूज में ये वैसे ही होगा, गिवन में देना आएगा, शो करना अपन तो एग्जीबिटेड होगा इसका करेक्ट आंसर। एग्जीबिटेड ये आपने वर्ड आपने सुना हुआ भाई, प्रदर्शनी जो चल रही है वहां पर एग्जीबिटेड है ये फलाना, इस, इस तरह से आपको सुना होगा।
अगला देखिए, select the substitutions that best express opposite meaning of the underline word. क्या है? कंसीटेड। कंसीटेड मायने होते हैं अभिमानी, तो पुअर तो नहीं आएगा इसका उल्टा, लोनली भी नहीं आएगा, स्कॉलर, स्कॉलरली ये भी नहीं आएगा, हम्बल, हम्बल मायने होते हैं नम्र आदमी को बोलते हैं, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर लेके चलेगा, ठीक है, ये आप बता देना इसका answer. Choose an alternative which can replace a given word or sentence so as to communicated the same meaning. A place where neither grass, ऐसा जगह जहां ना तो घास उगे और ना ही कोई पेड़ पौधा ग्रो करे, तो उस, उस जमीन ने क्या बोला रहा, बंजर बोला करा, तो बंजर जमीन, बैरन मैंने बंजर जमीन होती है, बता सकते हैं। अब हिंदी से क्वेश्चन आते हैं, जिसकी, जिसे पराजित न किया जाए, अपराज्य, ठीक है, ये आप बता सकते हो। ग्रहों, ग्रह जो होते हैं ना, प्लेनेट जो होते हैं हमारे, ठीक है, यानी मरकरी हो गया, अर्थ हमारी एक प्लेनेट हो गई, मार्स हो गया, ठीक है, जुपिटर हो जाएगा, नेपच्यून हो जाएगा, ये सारे पुल्लिंग के अंदर आते हैं, पुल्लिंग के अंदर आते हैं। आप हिंदी पढ़ोगे, वैसे मुझे हिंदी कम नॉलेज है, मैं फिर भी आपको करा रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। आभूषण का पर्यायवाची शब्द क्या आएगा? आभूषण का जो है विभूषण, हार, भूषण, शायद मेरे ख्याल में इसका हार आना चाहिए भाई, इसका मैं कंफर्म नहीं हूं, आप मुझे बताएं, मुझे लगता है कि हार आना चाहिए, और आप बता सकते हैं। हमारा जन्म अधिकार है, स्वतंत्रता, ये बिल्कुल वैसे भी आपने सुना होगा ये स्टेटमेंट हिस्ट्री के अंदर कहीं ना कहीं। पीताम्बर, पीड़े हैं जिसके वस्त्र, कौन सा समास होया करे? बहुबरी, पीड़े वस्त्र किस तरह? भगवान कृष्ण को ये स्पेशल वर्ड जा रहा है उसकी तरफ, तो ये क्या आ जाएगा? बहुबरी आ जाएगा, समास आ जाएगा यहाँ पर। सरचंदर का सही संधि जो क्या करना भी विग्रह करना। सॉरी भाई फॉर प्रोनाउंसिएशन, थोड़ी सी हिंदी मेरी वीक है, तो इसके अंदर जो है भाई ये आपने जो संधि सीखनी ही पड़ेगी। इसका राइट आंसर आएगा शरत प्लस में चंद्र आएगा। देखो यहाँ पर आधा च है तो आधा तय आएगा, ठीक है। शरद से तो और वर्ड बनता है संधि के अंदर, अगर आप संधि पढ़ोगे तब, ठीक है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा। सच चरित्रता, इसके अंदर उपसर्ग बनाना, उपसर्ग वो होता है जो आगे लग गया करे, तो आगे यहां पर क्या आएगा? सत्य आएगा, क्योंकि तय कन्वर्ट होता है संधि विच्छेद में, चय बनता है तय का, ठीक है। तो यहां पर क्या आ जाएगा? इसका आ जाएगा सत आ जाएगा, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो थोड़ा जानता हो, क्या जो थोड़ा जानता हो, बहुत कम जानता हो, उसको क्या बोलते हैं? अल्पज्ञ, ठीक है, ये इसका क्या आ जाएगा? राइट आंसर आ जाएगा। 99 में देखिए, चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी, जल जो होता है जल थल में, तो इसके अंदर कौन सा अलंकार है? यो होया करदा अनुप्रास जो है अलंकार होया करता। तो सीधी सी बात है, दो आए तो खत्म हो गई, रह गई दो। मखमल में झूल पड़े हाथी सा टीला, ठीक है, तो इसमें आ जाएगा उपमा अलंकार। भाई मेरी तरफ तो, तो ये होना चाहिए सी, और तामी देख लियो भाई कौन सा होगा, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कनक शब्द का अर्थ नहीं है? धतूरा, गेहूं, सोना, ही कनक का ही मतलब आया करे, ठीक, कमल का कोई लॉजिक नहीं है, तो इसका सी आंसर आ जाएगा। तो ये था 20 तारीख का जो पेपर था।
नीचे जो है कमेंट बॉक्स में बताइए इसका सॉल्यूशन आपको कैसा लगा। हाँ, मैं भी हो सकता है एक दो क्वेश्चन के अंदर जो कोई गलती हो गई हो तो भाई उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आप मुझे जो है मेरा उत्साह को बढ़ाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। अगर आप चाहते हो कि मैं अगला और सोल्ड करके अपलोड करूँ तो नीचे कमेंट में जरूर लिखें। अगर किसी तरह की समस्या आए तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और जो है शेयर करना न भूलें। Thank you for watching this video.